नमस्कार दोस्तों, मैं Surendra Saran आपका Apex Classes यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं। आज हम REET भर्ती परीक्षा के बारे में, उसमें आने वाले प्रश्नों के बारे में और संस्कृत जैसे विषय के सिलेबस के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें दोस्तों हम किन किन विषयों की बात करेंगे, किन किन टॉपिकों पर चर्चा करेंगे, उसको मैं आपको बताते हुए लेके चलता हूं। सबसे पहले मैं बात करता हूं REET भर्ती परीक्षा की, और REET भर्ती परीक्षा के अंदर आने वाली जो प्रश्न है उनकी कितने अंक है और उसमें क्या-क्या सिलेबस रहने वाला है, और इसके अलावा आपकी क्या-क्या योग्यता हो तो आप इस भर्ती परीक्षा के अंदर बैठ सकते हैं। मैं राजस्थान के उन सभी विद्यार्थियों के लिए, इवन राजस्थान से बाहर से भी जो एसटीसी अथवा बीएड योग्यताधारी विद्यार्थी है उन सभी के लिए ये वीडियोस लेके आया हूँ। इसलिए आप मेरे इस वीडियोज को देखने के लिए सब्सक्राइब करें चैनल को और लाइक करें तथा अपने दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर करें। दोस्तों हम, हम बात करने वाले हैं राजस्थान की इस REET भर्ती परीक्षा के बारे में। ये REET भर्ती परीक्षा राजस्थान राज्य के अंदर कक्षा एक से पांचवीं तक, कक्षा एक से आठवीं तक संचालित होने वाले सरकारी विद्यालयों में शिक्षकों के पद पर आसीन होने वाले अपने सपने को साकार करने वाले विद्यार्थियों के लिए होने वाली भर्ती परीक्षा है। इसको दो भागों में डिवाइड किया हुआ है। एक है लेवल प्रथम, दूसरा है लेवल द्वितीय। लेवल प्रथम और लेवल द्वितीय ये दो भागों में, इसमें लेवल प्रथम में भाग लेने वाला शिक्षक कक्षा एक से पांचवीं तक के विद्यालयों में शिक्षक बनता है तथा लेवल द्वितीय भर्ती परीक्षा में भाग लेने वाला कक्षा एक से आठवीं तक के विद्यालयों के अंदर शिक्षक बनता है। ये इन दोनों के अंदर अंतर है। दोस्तों वैसे तो आप REET के बारे में सभी जानते ही होंगे, लेकिन मैं ये वीडियो उन विद्यार्थियों के लिए लेकर आया हूं जो विद्यार्थी पहली बार इस भर्ती परीक्षा में शामिल होने के सपने देख रहे हैं, या फिर इन वीडियोज के माध्यम से जो विद्यार्थी ये मन में विचार लेके बैठे हुए हैं कि क्या इस बार की होने वाली 2020 की जो मंत्री जी ने घोषणा की है कि सितंबर के अंदर होने वाली परीक्षा है, उस परीक्षा में बहुत सारे राजस्थान के ऐसे विद्यार्थियों को एक मन में संकोच है कि क्या इसमें कुछ बदलाव होने वाला है, क्या इसमें कुछ परिवर्तन होने वाला है। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। आप उसके लिए मेरे इस वीडियो को निरंतर देखते रहिए और आप अपने दोस्तों तक भी पहुंचाने के लिए इसको अधिक से अधिक अपने दोस्तों के लिए शेयर कीजिए। देखो दोस्तों, ये जो है लेवल द्वितीय, अब लेवल प्रथम की भर्ती परीक्षा में कौन शामिल हो सकता है, उसके लिए जो योग्यता है वो आपके योग्यता रहेगी।
बारहवीं प्लस बीएसटीसी। दोस्तों ये बीएसटीसी या जो आपके एलिमेंट्री एजुकेशन के अंदर एक दो वर्षीय डिप्लोमा होता है, अगर डीएलएड ये अगर कर रखा है तो भी आप इस भर्ती परीक्षा के अंदर शामिल हो सकते हैं। और अगर बीएसटीसी के बहुत सारे विद्यार्थियों को ये कंफ्यूजन रहता है कि क्या हम बीएसटीसी करते हुए इस परीक्षा के अंदर शामिल हो सकते हैं अथवा नहीं हो सकते हैं, तो दोस्तों मेरे इस बात को ध्यान से सुने। बीएसटीसी के फाइनल ईयर में जो विद्यार्थी अध्ययनरत है वो भी इसमें शामिल हो सकता है, इस परीक्षा को दे सकता है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं कि इस योग्यता लेवल टू की क्या है, वो है आपके बीए प्लस बीएड और दूसरी है बीएससी बीएड। क्योंकि दोस्तों कक्षा एक से आठ तक के विद्यालयों के अंदर छह से लेकर के आठवीं तक की कक्षाओं के लिए विषय अध्यापक नियुक्त होते हैं और उनके लिए विषय प्रारंभ हो जाते हैं। इसलिए जो बीए बीएड, जैसे आपके बीए के अंदर ग्रेजुएशन के अंदर जो विषय है, हिंदी है, अंग्रेजी है, संस्कृत है, इसके अलावा आपके सोशल स्टडी है, अगर ये विषय हैं तो आप इनके अध्यापक बनेंगे। और अगर आपने बीएससी बीएड किया है तो आप गणित व विज्ञान के शिक्षक के रूप में इस पद पर आसीन हो सकते हैं। इसलिए दोस्तों जो बीए बीएड योग्यताधारी विद्यार्थी है अथवा बीएससी बीएड योग्यताधारी विद्यार्थी है वो इस परीक्षा के अंदर शामिल हो सकता है। इस परीक्षा का क्या पैटर्न रहेगा, इसमें कितना समय है, ये किस प्रकार की परीक्षा है, तो दोस्तों मेरी इस बात को ध्यान से सुने। ये आपके इसका जो समय रहता है वो लगभग दो घंटे व तीस मिनट का समय रहता है। इसमें प्रश्न पत्र है, उसके अधिकतम अंक डेढ़ सौ अंकों की जो परीक्षा होती है उसमें आपके डेढ़ सौ ही प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए कुल प्रश्नों की संख्या 150। ये सभी प्रश्न बहुविकल्पीय प्रकार के होते हैं, यानी आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के रूप में आपको प्रश्न होते हैं, इसमें लिखित परीक्षा नहीं होती है। तो दोस्तों ये एक आप, आपके लिए बहुविकल्पीय प्रकार की डेढ़ सौ प्रश्नों की डेढ़ सौ अंकों की ढाई घंटे में होने वाली परीक्षा को पास करना है, जिससे आप राजस्थान के सरकार के द्वारा संचालित होने वाले विद्यालयों में शिक्षक के पद पर बनने के योग्य बन जाते हैं। मेरा शब्द जो योग्य बन जाते हैं, मतलब ये एक प्रकार की योग्यता परीक्षा है। योग्यता परीक्षा होने की वजह से इस परीक्षा के अंदर किसी प्रकार के नकारात्मक मार्किंग नहीं है, यानी कि नेगेटिव मार्किंग ये हमारे इसके अंदर परीक्षा में शामिल नहीं है। मतलब आपके कोई, अगर आपने कोई किसी प्रश्न का उत्तर गलत दे दिया है तो भी आपके उसके प्रश्न के अंक कटेंगे नहीं। जैसे कुछ परीक्षाओं के अंदर, जैसे आरएस है, सेकंड ग्रेड है, फर्स्ट ग्रेड है, इनके अंदर वन थर्ड प्रश्नों के जो अंक है काटे जाते हैं। अगर एक अंक का प्रश्न है तो उसका अगर आपने गलत उत्तर दिया है तो मतलब पॉइंट तैतीस परसेंट अंक उसके काट दिए जाते हैं उस प्रश्न, दूसरे प्रश्न में जो आप अंक अर्जित करते हैं उसमें से। तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर आपको कोई प्रश्न नहीं आता है, आपने गलत उत्तर दे दिया तो भी उसके अंक काटे नहीं जाएंगे। अब दोस्तों आगे बात करते हैं कि इस REET भर्ती परीक्षा के अंदर और क्या सिलेबस रहता है, इसमें कौन-कौन से विषयों के प्रश्न पूछे जाते हैं, लेवल प्रथम के लिए क्या सेगमेंट है और लेवल द्वितीय के लिए क्या सेगमेंट है। तो दोस्तों मेरे इस वीडियो को आगे देखते रहिए। 2020 लेवल फर्स्ट, उसके लिए ये विषय है जिनमें डेढ़ सौ अंकों के जो डेढ़ सौ प्रश्न हैं उसको पांच भागों में विभाजित कर रखा है, जिसमें पहला बाल विकास एवं शिक्षण विधियां। देखो इसके प्रश्नों की संख्या रहने वाली है तीस, इनमें कुल तीस अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। देखो दोस्तों, आप एक तो मनोविज्ञान पढ़ते हैं, मनोविज्ञान का ही एक भाग है बाल विकास और उससे संबंधित शिक्षण की जो विधियां हैं वो इसमें प्रश्न पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आपके है जो दूसरा पार्ट है वो है भाषा फर्स्ट, जिनमें आपके सामने ये ऑप्शन उपलब्ध रहते हैं कि आप किसी भी भाषा का चयन कर सकते हैं। इनमें हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, हिंदी, पंजाबी एवं गुजराती, इन आप भाषाओं में से किसी एक भाषा का भाषा प्रथम के रूप में चयन कर सकते हैं लेवल फर्स्ट के विद्यार्थी। दोस्तों इसी तरीके से भाषा सेकंड, इनमें भी वही भाषाएं हैं, लेकिन दोस्तों इन दोनों में अंतर यह है कि अगर मान लो आपने भाषा फर्स्ट के रूप में आपने हिंदी भाषा का चयन किया है तो आप यहां पर भाषा द्वितीय के अंदर उसी हिंदी भाषा का चयन नहीं कर सकते। मतलब मेरे कहने का यह है कि भाषा फर्स्ट और भाषा सेकंड दोनों भाषाओं के अंदर अंतर होना चाहिए। जैसे अगर आपने यहां पे भाषा प्रथम हिंदी भाषा का चयन किया है तो भाषा द्वितीय के अंदर आप अंग्रेजी का चयन कर सकते हैं, संस्कृत भाषा का चयन कर सकते हैं, उर्दू भाषा भाषा का चयन कर सकते हैं। मतलब आपकी भाषा प्रथम और भाषा द्वितीय में दोनों में अंतर होना चाहिए। नेक्स्ट, इन दोनों भाषाओं से संबंधित अलग-अलग तीस-तीस प्रश्न पूछे जाते हैं और वो सभी तीस प्रश्न तीस-तीस अंकों के होते हैं। दोस्तों आगे की बात लेके चलता हूं आपको, तो देखो आगे नेक्स्ट तीस प्रश्न पूछे जाते हैं वो होते हैं गणित विषय से संबंधित। ये लेवल फर्स्ट के विद्यार्थियों के लिए बात कर रहा हूं मैं। तो दोस्तों इसमें तीस प्रश्न पूछे जाते हैं वो गणित विषय से संबंधित, कक्षा टेंथ स्टैंडर्ड तक के गणित विषय के प्रश्न पूछे जाते हैं और इसके साथ साथ उसमें शिक्षण का भी थोड़ा सा पोर्शन शामिल किया गया है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं, जो तीस प्रश्न आगे होते हैं वो होते हैं पर्यावरण अध्ययन से संबंधित। तो दोस्तों पर्यावरण अध्ययन के तीस प्रश्न होते हैं, इसके अंदर हमारे राजस्थान से संबंधित भी कुछ टॉपिक्स को शामिल किया गया है। इसके अलावा हमारे जो समाज है, परिवार है, उससे संबंधित भी कुछ टॉपिकों को इसके अंदर पर्यावरण में शामिल किया गया। तो दोस्तों बाल विकास, भाषा प्रथम, फॉर एग्जाम्पल आपने भाषा प्रथम हिंदी ली है तो हिंदी के तीस प्रश्न, भाषा सेकंड आपने अगर यदि अंग्रेजी ली है या संस्कृत ली है तो उससे संबंधित 30 प्रश्न, और गणित से संबंधित 30 प्रश्न, और पर्यावरण से संबंधित 30 प्रश्न। इस प्रकार से आपके ये कुल मिलाकर के 150 प्रश्नों का मैटर इसमें शामिल किया गया है, जो एक तरीके से आपके 150 प्रश्न 150 अंकों के होते हैं। नेक्स्ट अपन बात करें दोस्तों सेकंड लेवल के विद्यार्थियों के लिए, तो उन विद्यार्थियों के लिए मैं बताना चाहूंगा कि इसमें भी वही आपके 150 प्रश्न होते हैं, प्रश्नों की संख्या 150 और 150 नंबर के प्रश्न, उसको भी पांच भागों में डिवाइड कर रखा है, सॉरी चार भागों में डिवाइड कर रखा है। इसमें आपके पहला वही भाग बाल विकास एवं शिक्षण विधियां, उससे संबंधित 30 प्रश्न 30 अंक के। इसी के अलावा भाषा फर्स्ट और भाषा सेकंड, जैसे भाषा फर्स्ट और सेकंड लेवल प्रथम के अंतर्गत सी वैसे के वैसे लेवल सेकंड में भी, चाहे वो आपके बीएससी बीएड हो या फिर बीए बीएड का विद्यार्थी हो, उन दोनों के लिए ये सेम सेगमेंट है। और उनके लिए आपके भाषा फर्स्ट अगर वो हिंदी ले तो भाषा सेकंड वो संस्कृत या उर्दू लेकर के इसमें शामिल हो सकता है। तो उसमें भाषा फर्स्ट से संबंधित 30 प्रश्न, भाषा सेकंड से संबंधित 30 प्रश्न, तो 30 इस अंक के होते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं गणित एवं विज्ञान तथा सामाजिक अध्ययन, इससे संबंधित 60 प्रश्न पूछे जाते हैं। दोस्तों इसमें यहां पे आपको चयन करना होता है, जो विद्यार्थी बीए बीएड योग्यताधारी है वो सामाजिक अध्ययन से संबंधित 60 प्रश्न उसके लिए पूछे जाते हैं। इसमें आपके जो 60 प्रश्न है वो भूगोल विषय से संबंधित, इतिहास विषय से संबंधित और राजनीति विज्ञान विषय से संबंधित पूछे जाते हैं। ये आपके इनसे संबंधित। इसके अलावा शिक्षा शास्त्रीय मुद्दे भी कुछ शामिल किए गए हैं इसके अंदर। तो सामाजिक अध्ययन के जो बीए बीएड योग्यताधारी विद्यार्थी है, बीए में चाहे उनके सब्जेक्ट सामाजिक विज्ञान है अथवा नहीं है, मतलब कुछ ऐसे विद्यार्थी होते हैं जो लिटरेचर की लेकर के या ऑनर्स करके आपके बीएड कर लेते हैं, उन विद्यार्थियों के लिए बताना चाहूंगा वो इस भ्रम में रहते हैं कि हमारे क्या बीए के अंदर जो सब्जेक्ट नहीं रहा उसके भी प्रश्न पूछे जाते हैं। ये दूसरा, इसमें ये जो मैंने आपको बताया है ये संभावित पैटर्न पे चर्चा कर रहा हूं मैं, क्योंकि इसमें मंत्री जी की घोषणा के अनुसार शायद कुछ परिवर्तन हो सकता है। तो उसके अंदर देखें कि ये जो अगर यदि सामाजिक अध्ययन से संबंधित जो 60 प्रश्न पूछे जाते हैं ये उन सभी विद्यार्थियों के लिए जो बीए योग्यताधारी ग्रेजुएट है। अब उसके अंदर आपके बीएससी योग्यताधारी है उनके लिए गणित विषय से संबंधित 30 प्रश्न और 30 प्रश्न होते हैं वो विज्ञान विषय से संबंधित पूछे जाते हैं। तो जो बीएससी योग्यताधारी विद्यार्थी है उनके लिए गणित और विज्ञान से संबंधित 60 प्रश्न पूछे जाते हैं और जो आपके भूगोल, इतिहास या किसी भी विषय को लेकर के जो बीए कर चुके हैं उन विद्यार्थियों के लिए 60 प्रश्न इन विषय से संबंधित पूछे जाते हैं। नेक्स्ट अपन बात करने वाले हैं दोस्तों, मैं अब आपके सामने उस विषय को लेके आने वाला हूं जो विषय आपके लिए कुछ लोगों के लिए जटिल बना हुआ है, तो मैं उसको सरल बनाने का प्रयास करूंगा। दोस्तों ये जो विषय है उसका नाम है संस्कृत भाषा। मेरा मतलब ये है कि अगर यदि जो अभी हमने बात की थी पीछे कि भाषा फर्स्ट या भाषा सेकंड, जैसे लेवल फर्स्ट में या लेवल सेकंड के अंदर, अगर यदि आप इसमें से भाषा संस्कृत का चयन करते हैं तो अब मैं उसके ऊपर बात करने वाला हूं कि संस्कृत का क्या सिलेबस है, उसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। मैं उन विद्यार्थियों के लिए वीडियो लेकर आया हूं जो इस संस्कृत विषय के साथ में REET भर्ती परीक्षा में सम्मिलित होते हैं। तो दोस्तों क्योंकि उनके लिए उसमें से कुछ ऐसे विद्यार्थी है जो टेंथ के बाद में उन्होंने कभी भी ये विषय नहीं पढ़ा है, तो वो ये समझते हैं कि हमारे लिए बहुत ही जटिल विषय है, हमें समझ नहीं आएगा, हमने टेंथ के बाद में कभी इसको पढ़ा नहीं है, तो वो अंग्रेजी विषय का चयन कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों आपको भी पता है कि संस्कृत भाषा एक ऐसी भाषा है जिसमें आप बहुत ही अच्छे अंक अर्जित कर सकते हैं। जो कंपैरिजन करें अगर यदि अंग्रेजी विषय का, तो उसमें आप इतने अंक अर्जित नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो मेरा उन विद्यार्थियों के लिए है जो संस्कृत भाषा का चयन करते हैं। तो देखिएगा उसका क्या सिलेबस है, इसके अंदर किस तरीके से किन किन बिंदुओं को शामिल किया गया है, इसमें जो 30 अंक के 30 प्रश्न आते हैं उनमें क्या क्या पैटर्न रहता है, तो मैं उस पर बात करने वाला हूं आगे। तो दोस्तों मैं आपको लेकर चलता हूं अब संस्कृत विषय की तरफ। अब देखो दोस्तों, ये मैं पहले आपके लेवल फर्स्ट के विद्यार्थियों के लिए सिलेबस क्या है और फिर लेवल टू। वैसे तो ज्यादा कोई अंतर नहीं है इसके अंदर, लेकिन फिर भी थोड़ा सा अंतर इसमें देखने को मिलता है। वो अंतर मुख्य रूप से रहता है लेवल का। वैसे दोस्तों अब मैंने यहां पे आपके सामने लिखा है पाठ्यक्रम लेवल प्रथम, संस्कृत विषय का लेवल प्रथम के विद्यार्थियों के लिए पाठ्यक्रम है। अब दूसरा भाषा सेकंड जो संस्कृत के रूप में चयन कर, दोस्तों मैंने यहाँ पे ये भाषा सेकंड इसलिए लिखा है क्योंकि बहुत से विद्यार्थी ऐसे हैं जो हमारे, वैसे ये राजस्थान एक हिंदी भाषी क्षेत्र होने की वजह से यहाँ पर अधिकतर भाषा प्रथम हिंदी भाषा का चयन करते हैं और सेकंड जो है वो संस्कृत भाषा के रूप में उसको चयन करके परीक्षा में सम्मिलित होते हैं। तो ये वीडियो उन विद्यार्थियों के लिए है। तो यहाँ पर मैंने ये जो भाषा सेकंड का चयन करके बताया आपको, इसमें सिलेबस क्या क्या रहने वाला है। तो दोस्तों इसमें कुल 30 प्रश्न होते हैं 30 अंकों के। इसमें जो पैटर्न है उसको दो भागों में बांट रखा है। इसका जो सिलेबस पाठ्यक्रम है वो छह इकाइयों में बटा हुआ है। उसमें तीन इकाइयां व्याकरण से संबंधित है और तीन इकाइयां शिक्षण वाले भाग से संबंधित है। उसमें देखो दोस्तों, व्याकरण से संबंधित देखो इसके अंदर एक परीक्षा का जो पैटर्न रहता है वो दो तरीके से रहता है कि कई बार इसके अंदर व्याकरण से संबंधित प्रश्न सीधे आपको पूछ लिए जाते हैं। दूसरा रहता है कि कई बार गद्यांश अथवा पद्यांश देकर के भी इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे दे, देखो दोस्तों, आपके लिए व्याकरण से संबंधित कौन-कौन से बिंदु इसमें शामिल किए गए हैं और यहाँ पे जो लिखे हुए हैं वो आपके शिक्षण से संबंधित कौन-कौन से बिंदु इसमें शामिल किए गए हैं। आप चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप इसको देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, अब मैं आगे बात करने वाला हूं कि इन टॉपिकों में से किस प्रकार से प्रश्न बनते हैं, इन टॉपिकों में से कैसे आपके प्रश्न पूछे जाते हैं और कितने प्रश्न पूछे जाते हैं, मुख्य रूप से इस पे बात करूंगा मैं। तो दोस्तों, व्याकरण से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें जो व्याकरण के मुद्दे हैं वो आपके तीन इकाइयों में बांट रखे हैं। इनमें मतलब प्रत्येक इकाई से संबंधित पांच प्रश्न आपके परीक्षा के अंदर पूछे जाते हैं। पांच प्रश्न प्रथम इकाई से, पांच प्रश्न द्वितीय इकाई से और पांच प्रश्न तृतीय इकाई से पूछे जाते हैं। इसके अंदर जो प्रथम इकाई है उसमें एक अपठित गद्यांशम आधारीकृत्य निम्नलिखित व्याकरण संबंधी प्रश्न। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि एक गद्यांश को आधार बना करके, वैसे दोस्तों अगर मैं बात करूं हमारे राजस्थान राज्य की, तो इसमें होने वाली जो 2011 की आरटेट की भर्ती परीक्षा को देख लीजिए, उसमें किसी प्रकार का गद्यांश देकर के प्रश्न नहीं पूछे गए थे। तो ये जो बिंदु है इनसे संबंधित सीधे भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। वैसे यही जो सिलेबस है वो आपके CTET के अंदर भी है, तो इसीलिए वहां पर ये रेशियो पूर्णतः फॉलो होता है और वहां पर गद्यांश देकर के ही उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, पद्यांश देकर के ही उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। हमारे यहां पर दोनों तरीके से पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आप इसको ध्यान रखें, पहले से आप तैयारी करके रखें, एक तो गद्यांश के आधार पर प्रश्न और दूसरा सीधे पूछे जाने वाले प्रश्न। तो मैं मेरे वीडियो में इन चीजों का जिक्र आगे भी करता रहूंगा, प्रत्येक टॉपिक में किस प्रकार से प्रश्न बन सकते हैं। तो देखो गद्यांश में से कौन-कौन से टॉपिक से संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है, तो वो है आपके शब्द रूप, धातु रूप, यानी कि गद्यांश में कोई भी शब्द आया हुआ है तो उस शब्द रूप की विभक्ति, वचन पूछ लिया। इसके अलावा धातु रूप से संबंधित कोई लकार, पुरुष और वचन से संबंधित प्रश्न है वो पूछ लिया जाता है। इसके अलावा कारक विभक्ति, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास, लकार, सर्वनाम, विशेष्य, विशेषण, लिंग, अव्यय इत्यादि टॉपिकों से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। उनमें से किसी भी टॉपिक से संबंधित पांच प्रश्न एक गद्यांश में से पूछे जाते हैं और गद्यांश अगर नहीं दिया जाता है तो सीधे संधि से संबंधित प्रश्न पूछ लिया जाता है, समास से संबंधित प्रश्न पूछ लिया जाता है या अथवा विशेषण और विशेष्य से संबंधित प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो ये प्रश्न प्रथम इकाई से पूछे जाते हैं। इसी प्रकार से अब आगे अपन बात करते हैं द्वितीय इकाई में। यहां पर पद्यांश आधारित प्रश्न पूछे जाते हैं। वही एक अपठित पद्यांश को लेकर के प्रश्न पूछा जाता है और इसमें कौन-कौन से बिंदुओं से संबंधित प्रश्न है तो उनमें मुख्य बिंदु इसमें शामिल किए गए हैं, वो है आपके वही बिंदु संधि, समास, कारक, प्रत्यय। तो देखो दोस्तों, ये वही बिंदु है जो आपके प्रथम इकाई के अंदर भी है। तो मेरे कहने का मतलब है आपके संधि संबंधित टॉपिक में से दो प्रश्न बनने की संभावना रहती है। इसके अलावा समास में से भी दो प्रश्न, इसके अलावा कारक विभक्ति में से भी दो प्रश्न, प्रत्यय से संबंधित भी दो प्रश्न आपके बनने की संभावना रहती है। दूसरा यहां पर लकार संबंधित जो धातु रूप संबंधी प्रश्न है वो भी दो प्रश्न बनने की संभावना इन टॉपिकों के अंदर रहती है। और इसके अलावा विशेषण विशेष्य से संबंधित भी दो प्रश्न बनते हैं, वो आपके इनमें से अगर यदि पूछ लिया जाता है सेम टॉपिक में से प्रश्न पूछे तो। लेकिन मुख्य रूप से इसमें मैं बात करूंगा इन टॉपिकों की जो संधि, समास, कारक एवं प्रत्यय टॉपिक है, इनमें मुख्य रूप से हंड्रेड परसेंट इस प्रथम इकाई से भी प्रश्न पूछे जाते हैं और दूसरी इकाई से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इन टॉपिकों को आप बहुत अच्छी तरीके से तैयार करेगा, इसलिए क्योंकि इसमें से दो प्रश्न हंड्रेड परसेंट। कई बार ऐसा होता है कि अगर यदि विशेषण विशेष्य से संबंधित प्रथम इकाई में प्रश्न पूछ लिया तो दूसरी इकाई के अंदर इस प्रकार के प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। अब मैं बात करता हूं आगे नेक्स्ट तीसरी इकाई की। तो इसके अंदर संस्कृत अनुवाद, हिंदी भाषा से संस्कृत भाषा के अंदर वाक्यों का अनुवाद करना, दूसरा स्वर व्यंजन और तथा उनके उच्चारण स्थानों के बारे में, इसके अलावा वाच्य परिवर्तन। वाच्य परिवर्तन का मतलब जो हमारे कहने का तरीका होता है उसको परिवर्तित करके हम किस तरीके से उसमें बदलाव करते हैं, और इसमें स्पेशली हमारे लट लकार से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा अशुद्धि संशोधन एवं संस्कृत की जो सूक्तियां हैं, जो प्रसिद्ध कथन है, उनके बारे में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इनमें से आपके व्याकरण से संबंधित पोर्शन के कुल पंद्रह प्रश्न पूछे जाते हैं। अब बात करता हूं मैं शिक्षण से संबंधित। जिस प्रकार से ये जो पाठ्यक्रम है तीन इकाइयों में बटा हुआ है, वैसे के वैसे आपके यही पाठ्यक्रम भी तीन इकाइयों में बटा हुआ है, जिसमें दोस्तों आप केवल ये समझते हैं शिक्षण विधियां, तो शिक्षण विधियां इस शिक्षण वाले पोर्शन का एक भाग है, यानी कि इसमें केवल शिक्षण विधियां ही नहीं पूछी जाती है, इसके अलावा शिक्षण जो हमारी एक प्रक्रिया है, शिक्षक और शिक्षार्थी के मध्य होने वाली जो एक प्रक्रिया है, आमने सामने होने वाली एक प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया में से किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, वो प्रक्रिया किस प्रकार से होती है, उसमें सबसे प्रभावशाली तरीका कौन सा रहता है, कौन सी विधियां होती है और हम किन किन सहायक सामग्रियों का अधिक से अधिक उपयोग करते हैं, उन सभी चीजों से संबंधित प्रश्न किसी प्रकार का पूछा जा सकता है, चाहे वो समस्यात्मक बालक से संबंधित हो या आपकी उस शिक्षण प्रक्रिया से संबंधित किसी प्रकार का मूल्यांकन हो, उन सभी से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो शिक्षण में कौन कौन से बिंदुओं को शामिल किया गया है, तो दोस्तों देखिएगा कि इसकी प्रथम इकाई के अंदर हमारे मुख्य रूप से एक तो संस्कृत भाषा की शिक्षण विधियां, यानी कि आप एक शिक्षक के रूप में जब विद्यालय में उपस्थित होते हैं तो वहां पर विद्यार्थियों को आप किस प्रकार से शिक्षण करवाते हैं, आप कौन-कौन सी उचित विधियों का चयन करते हैं, उन सभी से संबंधित प्रश्न आपको यहां पूछे जाते हैं। और उसमें भी विशेषकर संस्कृत विषय का आप शिक्षण किस प्रकार से करवा सकते हैं। जैसे संस्कृत एक भाषा है, उसके अलग-अलग भाग होते हैं। अगर मैं यहां पे आपको उदाहरण के लिए बताऊं तो दोस्तों देखिएगा कि संस्कृत भाषा के अंदर आपके गद्य भाग है, पद्य भाग है तथा नाट्य भाग है अथवा व्याकरण भाग। इसमें से दोस्तों देखिए आपके जो गद्य पढ़ाने की विधि है वो अलग हो सकती है, पद्य पढ़ाने की विधि है अलग हो सकती है, क्योंकि हम पद्य जो है वो अलग उद्देश्यों के लिए पढ़ाते हैं, गद्य अलग उद्देश्यों के लिए पढ़ाते हैं और नाटक का शिक्षण अलग उद्देश्यों के लिए किया जाता है। क्योंकि विद्यार्थियों को जब अपन ये शिक्षण करवाते हैं तो उसके कुछ न कुछ उद्देश्य निश्चित होते हैं, इसलिए उन उद्देश्यों का शिक्षण हम करवाते हैं। तो उन उद्देश्यों के लिए जो शिक्षण करवाया जाता है उस उद्देश्यों की पूर्ति कौन सी विधियों से श्रेष्ठ तरीके से की जा सकती है, उसके लिए अलग-अलग विधियां होती है, तो उससे संबंधित प्रश्न यहाँ पूछे जाते हैं। इसके अलावा शिक्षण एक प्रक्रिया है जो एक निश्चित सिद्धांतों पर आधारित होती है, तो उन शिक्षण के सिद्धांतों के प्रश्न यहाँ पे पूछे जाते हैं। इसके अलावा हमारी जो संस्कृत की शिक्षण प्रक्रिया है उसमें रुचि कैसे उत्पन्न की जा सकती है, तो नेक्स्ट जो है वो इसकी शिक्षण प्रक्रिया की अभिरुचि से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा शिक्षण प्रक्रिया जो संस्कृत भाषा है, एक भाषा के सीखने के कुछ कौशल होते हैं, उसी के आधार पर हम भाषा सीख सकते हैं या बच्चों को सिखा सकते हैं, तो उसके लिए संस्कृत भाषा कौशलों को इसमें शामिल किया गया है। तो संस्कृत भाषा कौशल से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, जिनमें चार भाषा कौशल होते हैं, श्रवणम, संभाषणम, पठनम, लेखनम। इन भाषा कौशलों से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। मूल प्रश्न हर एक परीक्षा को छोड़ करके लगभग ये प्रश्न 100% बनने की संभावना रहती है कि कति भाषा कौशलानी। तो सबसे पहला आपके सिलेबस में ही उसका उत्तर दिया हुआ है दोस्तों, तो आप इसी को देख करके सीधे सीधे आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि भाषा कौशल कितने होते हैं, चार भाषा कौशल होते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं आगे, संस्कृत शिक्षण में अधिगम साधनानी।
इसके अलावा दूसरा टॉपिक आपके इसके अंदर लिखा हुआ है संस्कृत शिक्षणे समस्त संप्रेषणस्य साधनानि। अधिगम साधन कह दें या संप्रेषण साधन कह दें, इनमें दोस्तों ज्यादा अंतर नहीं है, दोनों एक ही चीज है। इसके अलावा आगे नेक्स्ट जो है वो संस्कृत की पाठ्य पुस्तकों से संबंधित हमारे संस्कृत साहित्य के अंदर कितनी पुस्तकें प्रसिद्ध है, किन किन लेखकों के नाम प्रमुख है और उन पुस्तकों से संबंधित कौन कौन से लेखक है, उनमें सुमिलित करने जैसे या आपके असंगत जैसे प्रश्न है वो पूछे जाते हैं, तो वो पाठ्य पुस्तकों के आपके लेखक के नाम आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट अपन बात कर रहे हैं संस्कृत भाषा शिक्षण के मूल्यांकन संबंधी प्रश्न। जब आप एक विद्यार्थी का मूल्यांकन करते हैं संस्कृत भाषा से संबंधित, तो उसमें आप किन किन प्रश्नों को वरीयता देते हैं, आप कौन से प्रश्न अधिकतर पूछने का प्रयास करते हैं, तो उससे संबंधित प्रश्न एवं उन प्रश्नों के प्रकारों के बारे में आपको पूछा जाता है इस परीक्षा के अंदर। इसके अलावा हमारे भारत सरकार के द्वारा संचालित होने वाली एक जो मूल्यांकन की प्रक्रिया है जिसको सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के रूप में जाना जाता है, उससे संबंधित प्रश्न भी इसमें पूछा जाता है, क्योंकि एक विद्यार्थी निरंतर सीखता रहता है और उसका निरंतर मूल्यांकन होता रहना चाहिए। ये हमारे सरकार की शिक्षा नीति के अंतर्गत शामिल किया गया है। इसीलिए हमारे सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का भी हमें यहाँ पर एक शिक्षक होने के नाते ध्यान होना चाहिए। इसके अलावा उपचारात्मक शिक्षणम, यहाँ पर उपचारात्मक शिक्षण का मतलब जब एक समस्यात्मक बालक जो सामान्य बालकों से अलग के रूप में हमें प्रतीत होता है, तो हम उस विद्यार्थी की समस्या का हल करने के लिए या उस विद्यार्थी को सामान्य बालकों के साथ में जोड़ने के लिए हम उसका एक शिक्षण प्रक्रिया के तहत ये कार्य करते हैं, तो वो शिक्षण आपके उपचारात्मक एवं निदानात्मक शिक्षण के रूप में जाना जाता है। तो उससे संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। दोस्तों ये मैं बात कर रहा था लेवल द्वितीय एवं प्रथम के लिए जो विद्यार्थी आपके भाषा संस्कृत का चयन करते हैं सेकंड भाषा के रूप में, तो उन विद्यार्थियों के लिए ये पाठ्यक्रम रहता है। तो दोस्तों आज हमने बात की REET के पाठ्यक्रम के बारे में। आज आपको अगर ये वीडियो मेरा पसंद आया है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए इसको शेयर करें और पास में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाले अपडेट आपको मिल सके। धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें हमारा Apex Classes Edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex Classes Edutech, subscribe now.